UNION BUDGET 2022 आ गया है। जहाँ तक टैक्स स्लैब्स का सवाल है तो इस साल टैक्स स्लैब्स में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। जो लास्ट ईयर के टैक्स स्लैब्स थे उन्हीं को कंटिन्यू किया गया है। तो कहीं ना कहीं कोई एक्स्ट्रा टैक्सेस हमारे ऊपर नहीं लगाए गए हैं, तो ये एक राहत की बात है, हम उसे पॉजिटिवली ले सकते हैं। लेकिन मे बी कुछ लोगों को एक्सपेक्टेशंस रही हो कि भाई हमें कुछ रिबेट्स मिलेंगे इनकम टैक्स में, तो वो नहीं हुआ है इस बार। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो MIDDLE CLASS के लिए यहाँ पे है वो ये कि जो कैपिटल गेन्स टैक्स है और वेल्थ टैक्स है उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। तो एक तरह से ये रिलीफ की बात है, क्योंकि कहा जाता है कि भाई no bad news is good news, तो कहीं ना कहीं ये गुड न्यूज़ ही है कि कोई टैक्सेस में चेंजेस नहीं हुए हैं, कोई परिवर्तन नहीं हुए हैं, बढ़ाए नहीं गए हैं, तो कहीं ना कहीं राहत की सांस है वहाँ भी। तीसरी बात यह है कि जो होम बायर्स हैं उन्हें एक सर्टेन डिडक्शन मिल रहा है डेढ़ लाख रुपए तक का इंटरेस्ट पेमेंट्स के ऊपर, कि अगर कोई वो मकान खरीदते हैं और मकान पे जो वो किश्तें जमा कर रहे हैं, किश्तों पे एक सर्टेन इंटरेस्ट लेवी होता है, तो वो जो इंटरेस्ट है वो डेढ़ लाख रुपए तक के इंटरेस्ट पे आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ता टैक्स के फॉर्म में। तो वो जो चीज़ है it has continued for one more year, तो that is also a positive thing. एक और बात यह है कि जो टैक्स पेयर्स हैं और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि कंप्यूटेशन में गड़बड़ियां हो जाती हैं, और वो गड़बड़ियां जब कंप्यूटेशन में होती हैं, MIDDLE CLASS का आदमी है तो घबरा जाता है, बहुत सारे इश्यूज हो जाते हैं। तो वहाँ पे निर्मला सीतारमन जी ने एक राहत दी है कि वो दो साल के अंदर अगर कोई गड़बड़ी हो गई है कंप्यूटेशंस में तो उन्हें ठीक कर सकते हैं। तो ये भी एक पॉजिटिव बात है। उसके लिए उन्होंने कहा है कि भाई हम ट्रस्ट बेस्ड गवर्नेंस जो है वो इनकम टैक्स या टैक्स में भी लाना चाहते हैं, और I think this is something which we should welcome. इसके अलावा राज्य सरकार के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए एक राहत ये है कि जो एनपीएस में एम्प्लॉयर के साइड पे डिडक्शंस थे वो स्टेट्स में अभी तक दस परसेंट होते थे, तो वो अब चौदह परसेंट होंगे, जैसा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में होता है। तो ये एक राहत की बात है स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। एक और खबर बजट से जुड़ी हुई ये है कि जो कैपिटल गेन्स टैक्स है, long term capital gains tax, तो वो जिस तरह से स्टॉक मार्केट में लेवी होते थे उसी तरह से वो अब बाकी दूसरे एसेट क्लासेस पे भी लेवी होंगे। तो पंद्रह परसेंट का जो long term capital gain tax लगता था स्टॉक मार्केट में आपके प्रॉफिट्स के ऊपर, वो ही अब दूसरे एसेट क्लास, क्लास पे भी लगेगा। मे बी कि इस पे कोई और फर्दर क्लैरिफिकेशंस आने वाले समय में आए, लेकिन अभी तक की स्थिति यही है। एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो लोग कोविड से प्रभावित रहे हैं तो उन्होंने कोविड के ट्रीटमेंट्स में जो पैसे खर्च किए हैं या कोई बोरोइंग्स किए हैं कहीं से दस लाख रुपए तक की, तो उन पे कोई टैक्सेस नहीं लगाए जाएंगे। तो ये भी एक वेलकम मूव है, क्योंकि बहुत सारे लोग कोविड से प्रभावित रहे हैं रिसेंट टाइम्स में, तो कहीं ना कहीं it will be a relief for them. इसके अलावा जो लोग किसी वजह से डिसेबल हैं तो डिसेबिलिटी वाले लोगों के लिए भी एक राहत की बात यह है कि गवर्नमेंट ने प्रपोजल ये दिया है कि अगर कोई बोरोइंग्स करते हैं डिसेबिलिटी वाले लोग, जैसे मान लीजिए उन्होंने इंश्योरेंस किया और कभी पैसे की ज़रूरत पड़ी और पैसा विड्रॉल किया, और अगर उनके पेरेंट्स की एज है वो साठ साल से ऊपर है, तो उस केस में उनके ऊपर कोई भी टैक्सेस लेवी नहीं होंगे, चाहे वो प्रॉफिट्स के फॉर्म में आ जाए, यानी कि सरप्लस होता है कई बार जब आप इंश्योरेंस करते हैं तो सरप्लस आपके पास आता है तो उस पर कोई टैक्स लेवी नहीं होंगे अगर कोई डिसेबिलिटी है बंदे को। एक बड़ी खबर उन लोगों के लिए भी है जो अभी तक क्रिप्टो में इन्वेस्ट करते हुए आ रहे हैं, क्रिप्टो करेंसी में, क्योंकि अभी तक क्रिप्टो रेगुलराइज नहीं थी, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने रेगुलराइज करने की पहली कोशिश की है और कोशिश ये है कि अब जो आपके क्रिप्टो इन्वेस्टमेंट्स होंगे उसमें जो भी प्रॉफिट्स आपको मिलेंगे उन प्रॉफिट्स के ऊपर स्ट्रेट थर्टी परसेंट का टैक्स लगेगा। आप उसे स्क्वायर ऑफ नहीं कर सकते कहीं और के लॉसेस के अगेंस्ट। सिर्फ एक चीज को आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं, वो ये कि आपने इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना किया था, तो उसे अकाउंट फॉर करके उसके बाद जो भी प्रॉफिट्स हैं उस पर थर्टी परसेंट का टैक्स लगेगा और किसी भी दूसरे एसेट के साथ आप उसे स्क्वायर ऑफ नहीं कर सकते। तो ये एक बड़ा चेंज है और कहीं ना कहीं जो क्रिप्टो ओनर्स हैं उन्हें ये एक झटका लगा होगा, क्योंकि इतना हैवी टैक्स, थर्टी परसेंट का टैक्स जो है वो लेवीड होगा उनके इनकम्स के ऊपर और उसे किसी भी तरह से आप स्क्वायर ऑफ नहीं कर सकते, कोई स्टैंडर्ड डिडक्शंस वहां पे नहीं मिलेंगे। और कहीं ना कहीं जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका जो ये इनिशिएटिव है उसकी वजह यही है कि वो क्रिप्टो में जो ट्रांजैक्शंस हैं उन्हें डिस्करेज करना चाहते हैं। इसके अलावा एक पॉइंट ये भी है कि जो डिजिटल एसेट्स हैं, डिजिटल एसेट्स के ट्रांसफर पे कोई भी ट्रांसफर्स आप करते हैं डिजिटल एसेट के one person to another person, तो वहां पे आपको वन परसेंट का टीडीएस पेएबल होगा। तो ये लगभग सारे टैक्स से रिलेटेड खबरें हैं बजट से, जो कहीं ना कहीं middle class को अफेक्ट करती हैं। तो I try to cover all these items in this particular video for your convenience. If you like the video, if you like the information provided, please press the like button and share the video and also press the bell icon so that you receive all the notifications for future videos.